नमस्कार किसान भाइयों, मैं अजय वर्मा एक बार फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल krishi_pradhanbharat में। आज हम बात करेंगे ट्राइकोडर्मा के बारे में। हमारे तमाम किसान भाई पूछते रहते हैं कि tricoderma kya hai, ये कैसे काम करता है, गन्ने की फसल में डालें कि ना डालें, अगर डालें तो क्या फ़ायदा होने वाला है। किसान भाई, मैं आपको शुरू में बता दूं कि मैं इसमें क्या जानकारी देने वाला हूं। tricoderma kya hai, ट्राइकोडर्मा को कहां से हम ले सकते हैं, इसे किस तरह से गन्ने की फसल में डाल सकते हैं, किस प्रकार से एक किलो ट्राइकोडर्मा को हम एक कुंटल में बदल सकते हैं। किसान भाई, आप यह भी जानेंगे कि किस प्रकार से यह हमारे गन्ने में काम करता है। अगर हम गन्ने में इसे डालते हैं तो यह किन किन बीमारियों से हमारे गन्ने को बचाता है, तो पूरी जानकारी आपको यहाँ मिलने वाली है। तो इसके लिए आप पूरे वीडियो में बने रहें और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो आप अपने तमाम दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करें। किसान भाइयों, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ट्राइकोडर्मा क्या है। तो ट्राइकोडर्मा एक जैविक फफूंदनाशक है। इसे हम मित्र फफूंदनाशक भी कहते हैं, जो किसान भाइयों के लिए बहुत ही उपयोगी है। हमारे खेत में जितने भी फफूंद वाले रोग क्यों ही ना हो, यह सबका दुश्मन है। आप अपने गन्ने में इसे उपयोग करते हैं तो फफूंद से लगने वाले सभी प्रकार की बीमारियां खेत से चली जाएंगी और आपके खेत में कोई भी फफूंद बीमारी नहीं आएगी। दोस्तों, ट्राइकोडर्मा पौधों में रोगों से लड़ने की क्षमता को भी बढ़ाता है। दोस्तों, हम बात करते हैं कि ट्राइकोडर्मा उपयोगी क्यों है। तो बीज के अंकुरण के समय ट्राइकोडर्मा बीज में हानिकारक फफूंद के आक्रमण और उसके प्रभाव को रोक देता है और बीजों को मरने से बचाता है। किसान भाइयों, जैविक विधि में ट्राइकोडर्मा सबसे प्रभावकारी एवं सफल प्रयोग होने वाला रोग नियंत्रक है। अगर हम बात करें कि यह गन्ने में किस प्रकार के रोगों को नियंत्रित करता है, तो कई ऐसी बीमारियां हैं जो ट्राइकोडर्मा गन्ने में नहीं लगने देता है। यह गन्ने में जो अग्रगलन रोग होता है उसे नहीं लगने देता है, उकटा रोग, जड़ सड़न रोग, तना सड़न, सेटराट, टापराट, लाल सड़न रोग जैसी बीमारियों को नहीं लगने देता है गन्नों में। दोस्तों, अगर हम ट्राइकोडर्मा का अपना खे, अपने खेत में प्रयोग करते हैं तो यह भूमि में जो हमारे अवशेष पड़े होते हैं, जिसका हमें कोई काम नहीं होता है, तो वो उन घास फूस को सड़ा गलाकर जैविक खाद में परिवर्तित कर देता है।
अगर हम इसके प्रभाव की बात करें किसान भाइयों, तो इसका प्रभाव मिट्टी में सालों साल तक बना रहता है और यह रोगों को रोकता है। यह हमारे पर्यावरण को किसी प्रकार की कोई हानि नहीं पहुंचाता है। किसान भाइयों, अगर बात की जाए कि हम ट्राइकोडर्मा को कहां से ले सकते हैं, तो आप अपने मार्केट से जहां पर खाद या दवा बिकती हो, आप ऐसी किसी भी दुकान से जा कर के आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर इसकी रेट की बात की जाए तो यह आपको मार्केट में 170 से 200 रुपये के जी तक भी मिल सकता है। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि ट्राइकोडर्मा को हम अपने खेत में किस प्रकार से उपयोग करना है और इसके कल्चर को कैसे बनाना है। तो जब आपको इसका कल्चर बनाना हो तब आप 3 से 4 केजी ट्राइकोडर्मा ले लीजिए। हम ये जो मात्रा बता रहे हैं आपको दोस्तों, ये एक एकड़ के लिए बता रहे हैं। तो 3 से 4 केजी ट्राइकोडर्मा ले लीजिए। इसके बाद 1 से 1.5 कुंटल आप सड़ी हुई गोबर की खाद ले लीजिए और इसको आपस में बढ़िया से मिक्स करिए। और मिक्स करने के बाद आपको दोस्तों ध्यान देना है कि आपको इसे ऐसी किसी जगह पर रखना है जहां पर छांव हो। आप इसे पेड़ की छांव में भी रख सकते हैं, किसी टीन सेट में भी रख सकते हैं। और अगर आपको इसमें नमी कम दिख रही है, गोबर में नमी कम है, तो आप इस पर पानी का स्प्रे भी लगाएं, पानी का छिड़काव भी करें। और उसके बाद अगर आपके पास कोई टाट या कोई बोरा है तो आप उससे इसको ढक दीजिए। ध्यान दें दोस्तों कि आपको इसे दिन में एक बार आपको इसको उलटना पलटना है, जिससे हमारे जो कल्चर हैं बढ़िया से ऊपर नीचे होते रहें और बढ़िया से बने। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमारे जो ये कल्चर हैं ये 7 से 8 दिन में बढ़िया से बन जाएंगे। और इसके बाद आपको जब आपको अपने गन्ने की बुआई करनी हो तो जब उसकी लास्ट जुताई आप कर रहे हो तो उसमें इसकी पूरी बुआई करके आप इसको जोत दीजिए और उसके बाद आप अपने खेत में गन्ना को लगाइए। किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं कि हमें ट्राइकोडर्मा के साथ में कौन सी सावधानी करनी है कि जब हम इसे अपने खेत में डाल रहे हों तो आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें किसान भाई कि ट्राइकोडर्मा और किसी रासायनिक फफूंदनाशक का प्रयोग हमें एक साथ में नहीं करना है। सूखी मिट्टी में ट्राइकोडर्मा का प्रयोग हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। दोस्तों, किसी रासायनिक दवाएं या रासायनिक उर्वरक के साथ में इसका प्रयोग ना करें, क्योंकि ये दवाएं ट्राइकोडर्मा एवं अन्य जो फायदेमंद जैविक कारक होते हैं ये इनको मार देती है। खेत में नमी एवं पर्याप्त कार्बनिक खाद की कमी से जो ट्राइकोडर्मा का विकास होना होता है वो नहीं होता है। तो आप जब भी अपने खेत में ट्राइकोडर्मा का प्रयोग करें तो आपके खेत में पर्याप्त नमी होनी चाहिए। किसान दोस्तों, आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आपको ट्राइकोडर्मा का कल्चर अपने खेत में डालना हो तो आप इसे शाम के समय डालें, क्योंकि शाम के समय में जब आप डालेंगे तो धूप कम हो जाता है, और नहीं तो अगर आप धूप धूप में इसे डालते हैं तो धूप में इसके जीवाणु मर जाते हैं। तो जब आप शाम के समय में डालेंगे तो ये रात ही रात बहुत बढ़िया से खेत में एक्टिव हो जाएंगे और पूरे खेत में इसके जीवाणु फैल जाएंगे। तो इसका जो प्रभाव होगा देखने को हमें बहुत ही अच्छा मिलेगा। तो किसान भाइयों, हमने आपको जो जानकारी देने की कोशिश की है, अगर आप इस जानकारी के साथ अपने खेत में ट्राइकोडर्मा का प्रयोग करते हैं तो आपको इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। मेरे दोस्तों, हमने जो जानकारी आपको दी है, अगर आपको ऐसा लगता है कि हमने कोई जानकारी छोड़ दी है तो आप हमें कमेंट करिए, हम उसका डिटेल में वीडियो बना करके आपको देंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों इसी प्रकार से एक अलग वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।